वैसे तो आजकल के ज़माने में हर कोई ये चाहता है कि कम से कम पैसे में अपने घर के खर्चे को चलाए और उन्हीं पैसों में से कुछ पैसे बचा कर अपने फ्यूचर को सिक्योर करने की कोशिश करें। पर कुछ लोग ऐसे हैं जो दिन रात मेहनत करने के बाद भी अपनी ज़िंदगी में सक्सेस हासिल नहीं कर पाते हैं। तो आखिर ऐसा क्यों होता है और आखिर घर में लक्ष्मी माता और कुबेर देवता एंट्री क्यों नहीं करते? चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कभी भी किसी और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे टिप्स बताऊँगी जिसे आप अपनी निजी ज़िंदगी में लाकर हमेशा खुश रह सकेंगे और साथ ही आपके घर में लक्ष्मी माता और कुबेर देवता हमेशा अपनी कृपा बनाए रखेंगे। इससे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस आप कभी भी मिस ना कर पाएँ। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो इंटरेस्टिंग लग रही है तो अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहला टिप, दोस्तों, अगर आप नवविवाहित जोड़े हैं यानी कि आपकी शादी हो चुकी है तो ऐसे में सुबह सवेरे शारीरिक संबंध बनाने से बचें, क्योंकि वेद पुराणों और ग्रंथों में इस बात को साफ तौर पर लिख दिया गया है कि जो लोग सुबह सवेरे शारीरिक संबंध बनाते हैं उन्हें देखकर लक्ष्मी माता नाराज़ हो जाती हैं और वो आपके घर से हमेशा हमेशा के लिए चली जाएंगी, जिसके बाद आप चाहे जितना भी काम और मेहनत कर लें, आपके घर में कभी भी लक्ष्मी माता की एंट्री नहीं होती है। दूसरी टिप, दोस्तों, अगर आप शारीरिक संबंध बनाने के बाद स्नान नहीं करते हैं, ऐसे में आपके घर से रोज़गार और साथ ही लक्ष्मी माता की कृपा हमेशा हमेशा के लिए हट सकती है। दोस्तों, शारीरिक संबंध बनाने के बाद हमेशा रसोई घर में एंट्री करने से पहले नहाना यानी कि स्नान करना बेहद ज़रूरी होता है, चाहे वो किसी भी धर्म का क्यों ना हो। बताया जाता है। दोस्तों, तीसरी और आखिरी टिप बताने से पहले मैं आप मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपकी एक लाइक करने से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। तीसरी और आखिरी टिप जिसे जानने के बाद आप सचमुच यकीन कर पाएंगे कि आपकी ज़िंदगी में कौन सी वो बड़ी गलती जो कि आपके घर की महिलाएं कर रही हैं। दोस्तों, अक्सर ये देखा जाता है कि बातों बातों में ही घर की औरतें रात का बर्तन धोना भूल जाती हैं और वो झूठे बर्तन बेसिन में रख देती हैं, जिसकी वजह से देर रात में आए हुए लक्ष्मी माता और कुबेर देवता नाराज़ होकर आपके घर से चले जाते हैं। बताया ये भी जाता है कि ऐसा करने से आपके घर के कुल देवता भी नाराज़ हो जाएंगे। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आज का ये टॉपिक आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। आखिरी टिप मैं आपको ये देना चाहूँगी कि रात के समय कभी भी झाड़ू घर में ना लगाएं। ऐसा करने से भी आप अपने घर में माता लक्ष्मी और कुबेर देवता का प्रकोप हमेशा बनाए रखेंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ साथ अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपका कीमती समय देने के लिए हमें धन्यवाद।